Hello friends, welcome to Coway classes. तो आज हम अपना एमसीक्यू सेशन स्टार्ट कर रहे हैं और जो टॉपिक हमने लिया है वो है political division of India. तो इससे शुरुआत करते हैं और अपना पूरा टॉपिक कवर करने की कोशिश करते हैं। तो पहला क्वेश्चन जो दिया हुआ है वो है which of the following state does not share boundary with Myanmar. तो म्यांमार के साथ कौन सी इंडियन स्टेट है जो बाउंड्री शेयर नहीं करती है? तो यहाँ से हम अपना जो इसका राइट आंसर है वो है असम। तो असम इसका राइट आंसर है। ऑल राइट, लेकिन अब सिर्फ आंसर तक नहीं देखेंगे, अब इसके फर्दर आगे भी हम डीप देखेंगे कहाँ तक ये क्वेश्चन की लिमिट जा सकती है। तो जो सबसे पहले यहाँ पे हम नोटिस कर रहे हैं कि जो ये है म्यांमार स्टेट, हमें दिख रहा है ये क्या है, म्यांमार स्टेट है, म्यांमार कंट्री है। तो इसके साथ कौन कौन सी इंडियन स्टेट बाउंड्री टच कर रही है? एक तो हो गई अरुणाचल प्रदेश जिसकी बाउंड्री यहाँ से टच कर रही है। फिर नेक्स्ट आता है नागालैंड, नागालैंड की बाउंड्री यहाँ से टच कर रही है। फिर आता है मणिपुर, तो मणिपुर की यहाँ से टच कर रही है, और मिजोरम इसकी बाउंड्री यहाँ से टच कर रही है, और कोई भी इंडियन स्टेट नहीं है जिसकी बाउंड्री म्यांमार के साथ टच कर रही है। तो हमें पता लग गया टोटल चार स्टेट्स हैं जिनकी बाउंड्री म्यांमार के साथ टच करती है। तो म्यांमार की कैपिटल क्या है, नाइपी ताई, और इसकी जो करेंसी है वो क्या है, क्यात। इसी तरह हम बाकी भी क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। अब यहाँ पे सिर्फ ये क्वेश्चन नहीं देखेंगे, साथ में देखेंगे अब ये जो भूटान है, भूटान कंट्री है, इसके साथ कौन कौन सी इंडियन स्टेट है जो बाउंड्री टच करती हैं। तो एक तो हमें दिख रहा है यहाँ पे कौन सी है, अरुणाचल प्रदेश, तो अरुणाचल प्रदेश बाउंड्री टच करती है। फिर असम है, असम भी हमारी बाउंड्री टच करती है। फिर यहाँ से आपको दिख रहा है ये वेस्ट बंगाल है, ओके, ये पूरा वेस्ट वेस्ट बंगाल है और उसकी बाउंड्री भी यहाँ से टच कर रही है। तो भूटान के साथ वेस्ट बंगाल की <coughs> बाउंड्री भी टच करती है, और सिक्किम यहाँ से जिसकी बाउंड्री टच करती है। तो टोटल भूटान के साथ भी कितनी स्टेट्स हैं जिसकी बाउंड्री टच करती है, टोटल फोर स्टेट, ये भी हमें पता लग गया। यहाँ पे हमें साइड में नेपाल दिख रहा है, ऑल राइट, तो ये नेपाल हमें दिख रहा है। अब नेपाल कौन सी, नेपाल के साथ कौन कौन सी स्टेट जो बाउंड्री टच करती है, ऑल्दो पूरा मैप नहीं है लेकिन हम फिर भी डिस्कस कर रहे हैं। तो एक तो हमें दिख रहा है यहाँ से एक सिक्किम, सिक्किम की बाउंड्री टच करती है। यहीं पे जो वेस्ट बंगाल है इसी की बाउंड्री यहाँ से भी टच करती है, और यहाँ पे हमें दिख रहा है ये बिहार की बाउंड्री टच करती है। और जो दूसरी साइड है यहाँ पे एक तो हमारा होगा यहाँ पे उत्तराखंड जिसकी बाउंड्री टच करती है, और यहाँ पे जो होगा वो हमारा क्या होगा, उत्तर प्रदेश जिसकी बाउंड्री ये टच कर रही है नेपाल स्टेट के साथ। ऑल राइट, तो ये भी हमें क्लियर हो गया। और यहाँ पे हमें बांग्लादेश भी दिख रहा है, बांग्लादेश एज अ कंट्री। तो बांग्लादेश की जो बाउंड्री है, जो बाउंड्री है वो तो ये है, है ना। अब इसके साथ कौन सी स्टेट्स हैं जो इंडियन स्टेट्स हैं जो टच कर रही हैं? सबसे पहले हमें वेस्ट बंगाल यही दिख रहा है, तो इसकी बहुत लंबी बाउंड्री है बांग्लादेश के साथ, वेस्ट बंगाल यहाँ से हो गया। फिर इस एरिया में ऊपर कौन सा है, असम। असम दो दो जगह से टच करता है, एक तो यहाँ से टच करता है और एक यहाँ से टच करता है। तो असम हो गया, हमारे दो स्टेट्स हो गए। फिर मेघालय तीन स्टेट्स हो गए, और यहाँ पे त्रिपुरा है, त्रिपुरा भी हो गया चार स्टेट्स, और यहाँ पे मिजोरम पाँच स्टेट। तो टोटल पाँच स्टेट्स हैं जो बाउंड्री टच करते हैं बांग्लादेश के साथ। नेपाल के साथ भी पांच स्टेट्स हैं जो टच करती हैं बाउंड्री, और बांग्लादेश के साथ भी पांच स्टेट्स हैं। बाकी भूटान के साथ भी चार और म्यांमार के साथ भी चार। तो होप आपको, होपफुली आपको ये सेशन अच्छा लग रहा होगा। इस तरह से ही क्वेश्चन हम आगे भी डिस्कस करेंगे। तो ये था हमारा पहला क्वेश्चन और आपको ये क्लियर हो गया। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। ये आ रहा है where is the Saddle Peak in Andaman and Nicobar Island situated. तो अब बात की जा रही है कि जो सैडल पीक है ये अंडमान और निकोबार आइलैंड में कहाँ पे सिचुएटेड है। कहाँ पे सिचुएटेड का मतलब कि ये जो हमने Andaman and Nicobar island group है ना, इसको छोटे छोटे हिस्सों में डिवाइड किया गया हो। तो यहाँ पे आप देख रहे होगे जैसे यहाँ पे लिखा हुआ नॉर्थ अंडमान, तो ये वाला जो हिस्सा है इसको हम नॉर्थ अंडमान बोलते हैं। ये जो सेंटर वाला हिस्सा है इसको मिडिल अंडमान बोलते हैं। ये जो ये वाला हिस्सा है इसको साउथ अंडमान बोलते हैं, और ये जो हिस्सा है इसको बोलते हैं लिटिल अंडमान। बाकी निकोबार ग्रुप हम नेक्स्ट क्वेश्चन में आगे क्वेश्चन आने वाला है उसमें डिस्कस कर लेंगे। तो ये हमारे अंडमान ग्रुप के जो अंडमान जो पार्ट है, आइलैंड्स हैं, उनका ये पार्ट है। तो ये तीन चार पार्ट हैं किसके, अंडमान आइलैंड्स के। और इसका जो आंसर है आपका, आपको यहाँ पे दिख भी गया होगा सैडल पीक कहाँ पे हमारी, नॉर्थ अंडमान में। तो यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, नॉर्दर्न अंडमान इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो ये थे अभी रिसेंटली जो इंडियन Prime Minister हैं उन्होंने नाम भी चेंज किए हैं अंडमान एंड निकोबार आइलैंड ग्रुप्स के। तो आप प्लीज़ वो भी नोट करना, वो प्लीज़ अच्छे से याद करना। अगर मुझे लगा तो मैं आगे वीडियो ले आऊँगा उसके लिए। तो ये वाला क्वेश्चन सेकंड बार क्वेश्चन हमारा हो चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें बोल रहा है Amarkantak plateau in the Maikal hill marks the origin of which river. तो अमरकंटक जो प्लेटू है कहाँ पे, मैकाल हिल्स में जो अमरकंटक प्लेटू है वो कौन सी रिवर के ओरिजिनेशन में हेल्प करता है, मैं कौन सा रिवर वहाँ से ओरिजिनेट करता है। तो यहाँ से जो ऑप्शंस है वहाँ से हम देखते हैं तो रिवर कौन सी है, वो है नर्मदा रिवर। तो नर्मदा रिवर यहाँ पे इसका राइट आंसर है। अब नर्मदा रिवर यहाँ पे हम सर्च करते हैं कहाँ पे और क्या है। तो यहाँ पे जो हमने मैप लिया हुआ है यहाँ से हम डिस्कस करना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको दिख रही होगी ये जो आपकी रिवर जा रही है ना, ये वाली, ये है नर्मदा रिवर। और आपको जैसे मैं दिखा रहा था ये आपका अमरकंटक प्लेटू, ओके, ये आपका अमरकंटक, ये वाला जो हिस्सा है ये क्या है, अमरकंटक प्लेटू का। तो यहाँ से जो रिवर ओरिजिनेट की गई है वो कौन सी है, नर्मदा रिवर। और यहाँ पे जो आपको दिख रहा होगा, बाकी जो चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ, ये आपकी जो रेंज है इसको हम बोलते हैं विंध्यास माउंटेन रेंज। कौन सी mountain range, Vindhyan mountain range. और यहीं पे जो नीचे हमें दिख रही है, जो नीचे वाला हिस्सा है, इसको हम बोलते हैं सतपुरा माउंटेन रेंज। तो यहाँ पे हमें मिलेगी सतपुरा माउंटेन रेंज। तो ये जो नर्मदा रिवर है ये किन दो माउंटेन रेंजेस के बीच में से फ्लो करती है, एक तो विंध्यास माउंटेन रेंज और एक सतपुरा माउंटेन रेंज। ये भी आपको क्लियर हो गया। इसके साथ साथ जो सतपुरा के साउथ में है, साउथ में एक रिवर फ्लो करती है जिसको हम बोलते हैं तापी रिवर। तो तापी रिवर अगर पूछ लें किसके साउथ में से फ्लो करती है, कौन से माउंटेन रेंज के साउथ में से, सतपुरा माउंटेन रेंज उसका राइट आंसर होगा। तो ये हमने कवर कर लिया। और आपको दिख रहा होगा मेजर पार्ट जो है इस रिवर का कहाँ से फ्लो कर रही है, ये मेजर पार्ट इस रिवर का कहाँ से कर रही है, मध्य प्रदेश से। ओके, तो Madhya Pradesh is the right answer. चलो, तो अब ये जो इस इस क्वेश्चन का जो आंसर था वो था हमारा नर्मदा रिवर, ये आपको पता लग गया होगा। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है the latitude which passes through Sikkim also passes through. <clears throat> इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि ऐसा कौन सा लैटिट्यूड है जो सिक्किम से भी पास कर रहा है और वो दूसरी कौन सी स्टेट से पास करता है। तो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड होते क्या। तो ये जैसे ये अर्थ है, ओके, अर्थ पे, अब अर्थ को हमने क्या किया, फर्दर डिफरेंट डिफरेंट लाइंस में डिवाइड किया हुआ। लाइंस किस तरह से, ये जो लेटी हुई लाइंस होती है ना इस तरह की, जो इस तरह से हमने लाइंस बनाई होती हैं, इमेजिनरी लाइंस हैं, इनको हम बोलते हैं लैटिट्यूड्स, ओके। और ये जो इस तरह की लाइंस होती हैं, इस तरह से जो ड्रॉन होती हैं, ओके, लंबी लंबी लाइंस, इनको ऊपर से जो आ रही हैं इनको बोलते हैं हम लॉन्गिट्यूड्स। तो ये जो लेटी हुई लाइंस इनको लैटिट्यूड बोलते हैं और ऊपर वाली लाइंस जो है लॉन्गिट्यूड बोलते हैं। अब यहाँ पे जो क्वेश्चन में पूछा गया कि ऐसा कौन सा लैटिट्यूड है जो सिक्किम से भी पास कर रहा है और दूसरा कौन सी स्टेट से पास कर रहा है, वो एक लैटिट्यूड होगा। तो इसका जो राइट आंसर है वो हमारा राजस्थान। तो ऐसा एक ही लैटिट्यूड है जो क्या कर रहा है, एक लैटिट्यूड ने मतलब कि यहाँ पे क्या है, सिक्किम जैसे यहाँ पे है और राजस्थान यहाँ पे है, तो एक जो लैटिट्यूड होगा वो यहाँ से पास कर रहा होगा, इस तरह से पास करेगा तो वो सिक्किम से भी पास करेगा और दूसरी कौन सी स्टेट होगी, राजस्थान से भी पास करेगा। तो ये भी आपको क्वेश्चन समझ आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है Katchatheevu islands which, uh, Katchatheevu, Katchatheevu island was ceded by India to which country in 1974। अब इस क्वेश्चन से आपको काफ़ी नॉलेज मिल जाएगी। सबसे पहले यहाँ पे दिया गया कच्चाथीवू आइलैंड, ओके। अब कच्चाथीवू आइलैंड कौन सी कंट्री में है ये तो हमें अभी फाइंड आउट कर लेंगे कि कौन सी कंट्री को हमने दिया था। बाकी आपको पता लग गया ये आइलैंड कब सीड गया है। सीड का मतलब हुआ कब दिया गया था, इंडिया के द्वारा किसी कंट्री को दे दिया गया था। वो कब दिया गया था, 1974 में। चलो, तो ये जो इसका राइट आंसर है वो है श्रीलंका, ओके, श्रीलंका। ये अभी न्यूज़ में भी था कच्चाथीवू आइलैंड्स, तो ये काफ़ी न्यूज़ में रहते हैं क्योंकि वहाँ पे फिशिंग के कारण काफ़ी प्रॉब्लम होती है। जो तमिलनाडु के फिशर्स, फिशरमैन ना, वो वहाँ पे चले जाते हैं एज इंडियन पार्ट समझ के और वहाँ पे फिशिंग करते हैं। तो वहीं से जो श्रीलंकन मिलिट्री है वो वहाँ से आती है, जो कोस्ट गार्ड है उनकी, और वो उनको खदेड़ देती है या उनको वापस भेज देती है। उस काफ़ी से उस वजह से वहाँ पे काफ़ी प्रॉब्लम चलती रहती है। तो इस क्वेश्चन को फर्दर हम डिस्कस करते हैं। अब जैसे यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे जो मैप दिया हुआ है, ओके, तो मैप में हमारा सबसे पहले ये दिख रहा है आपको, ये क्या है, यहाँ पे ये जो लाल निशान है ना, यहाँ पे क्या आपका कच्चाथीवू आइलैंड, ये वाला जो पार्ट है ये इंडिया का पार्ट है और ये वाला जो पार्ट है, ये वाला इस साइड वाला, ये आपका श्रीलंका का पार्ट है। अब ये इसीलिए हमारी लड़ाई होती रही क्योंकि 1974 में क्या हुआ, जो इंडियन गवर्नमेंट थी उन्होंने क्या किया, ये वाला जो हिस्सा था कच्चाथीवू आइलैंड, ये किसको दे दिया, श्रीलंका को दे दिया। लेकिन इंडियंस जो हैं, जो तमिलनाडु में रहते हैं वो आधे नहीं मानते, वो हम, हम इसको अभी क्या करते हैं, जो फिशरमैन है वो बेसिकली यहाँ पे जाते हैं, फिशिंग करते हैं और इसको एज अपना पार्ट ही समझ के वहाँ पे फिशिंग करते हैं, लेकिन उस वजह से काफ़ी प्रॉब्लम आती रहती है। अब यहाँ पे और जो क्वेश्चन हम देख लेते हैं क्या क्या बन सकते हैं।
सबसे पहले आपको पता लग रहा होगा ये जो पानी वाला हिस्सा है ना, ये वाला पानी वाला हिस्सा, ओके, ये जो हिस्सा है इसको हम बोलते हैं पाक स्ट्रेट। ओके, तो इंडिया और श्रीलंका के बीच में कौन सा स्ट्रेट पड़ता है, वो पड़ता है पाक स्ट्रेट। ये यहाँ से क्लियर हो गया। और यहीं पे जो नीचे वाली साइड है ना, नीचे वाली साइड, यहाँ पे हमें मिलेगा गल्फ ऑफ मन्नार। <clears throat> तो गल्फ ऑफ मन्नार हमें कहाँ मिलेगा, यहीं पे नीचे, वो भी इंडिया और श्रीलंका के बीच में ही है। ऑल राइट, और यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ये जाफना, तो जाफना ये क्या है, जो श्रीलंका है इसका नॉर्दर्न मोस्ट पार्ट है, इसको बोलते हैं जाफना आइलैंड्स। तो जाफना आइलैंड ग्रुप है ये। ऑल राइट, तो ये भी हमें क्वेश्चन यहाँ पे समझ आ गया। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या था, श्रीलंका। नेक्स्ट हम अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। <clears throat> अगला क्वेश्चन बोल रहा है Indian standard time is ahead of Greenwich mean time by. अब इस क्वेश्चन में पूछा जा रहा है जो इंडियन स्टैंडर्ड टाइम है वो ग्रीनविच मीन टाइम से कितना ज़्यादा आगे है। ओके, तो ये अब पहले देख लेते हैं कि ग्रीनविच मीन टाइम क्या होता है और इंडियन स्टैंडर्ड टाइम है क्या। <clears throat> ओके, तो सबसे पहले जब हम बात करते हैं ग्रीनविच मीन टाइम, तो जैसे मैंने आपको बताया था लॉन्गिट्यूड्स हमने बनाए थे, लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड। तो लैटिट्यूड से तो बेसिकली हम अपना एरिया वो देख लेते हैं कि किस लैटिट्यूड में फॉल करता है, लेकिन लॉन्गिट्यूड हमने बनाए थे उससे हमें बेसिकली टाइम जोन जो होते हैं उसका पता लगता है। तो ग्रीनविच मीन टाइम हमने क्या किया था, जो हम बिल्कुल लेते हैं ना बारह बजे, तो हमने क्या किया, जो बिल्कुल पॉइंट ये वाली जो लाइन है ना, ये वाली लाइन हमने ड्रॉ की, कहाँ से जा रही है ये, यहाँ पे हमारा यूनाइटेड किंगडम है जिसको ब्रिटेन भी बोलते हैं, तो वो हमारा यहाँ पे कंट्री था। तो तब बेसिकली ब्रिटेन का राज भी था सारी कंट्रीज़ पे। तो उन्होंने क्या किया, एक संगठन बनाया, सबको इकट्ठा किया और बोला कि हम क्या करते हैं, एक टाइम जोन्स बनाते हैं, जिससे क्या होगा, ईजी हो जाएगी हर एक कंट्री का टाइम मैप करने में। तो उन्होंने यही किया, इसी से स्टार्ट हुआ। तो टाइम जोन की जो लाइन जा रही है ग्रीनविच मीन टाइम, वो कहाँ से जा रही है, यहाँ से जा रही है। कौन सा कंट्री है यहाँ पे, ब्रिटेन है, यूके जिसको यूनाइटेड किंगडम भी बोलते हैं, और उसका एक विलेज है जिसका नाम है ग्रीनविच। ओके, तो ग्रीनविच एक विलेज है, वहाँ से एक इमेजिनरी लाइन है, ये कोई फिजिकल लाइन नहीं है, इमेजिनरी लाइन है, वहाँ से पास की। और तब उन्होंने माना था इसको हम मानेंगे टाइम zero zero point zero zero, मतलब कि मान लो बारह बजे, बारह बजे वाला उन्होंने टाइम माना, और उसके बाद जो बाकी कंट्रीज हैं उनका फर्दर टाइम डिवाइड कर दिया कि इंडिया आ गया तो उसका इतना टाइम होगा लॉन्गिट्यूड के हिसाब से। ओके, तो उस हिसाब से हमने डिवाइड कर लिया। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो हमारा होगा फाइव आवर एंड थर्टी मिनट्स। तो हमारा जो इंडियन स्टैंडर्ड टाइम है जिसकी लॉन्गिट्यूड यहाँ से जा रहा है, वो ग्रीनविच मीन टाइम जिसका लॉन्गिट्यूड यहाँ से जा रहा है, तो उन दोनों के बीच में कितना टाइम का डिफरेंस आता है, फाइव आवर एंड थर्टी मिनट्स। तो इसका मतलब हमारा जो इंडिया है वो हमेशा ब्रिटेन से फाइव आवर एंड थर्टी मिनट्स पहले है, मतलब कि वो पाँच घंटे और तीस मिनट आगे ही होगा। ऑलराइट, तो ये क्वेश्चन भी हमें समझ आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। ये आ गया the nation separated by McMahon line are. अब यहाँ पे जो क्वेश्चन पूछा गया है ये इंडिया के पर्सपेक्टिव से है, तो इसका जो राइट आंसर आपने काफ़ी टाइम ये बारी सुना भी होगा मैकमोहन लाइन, तो इसका जो राइट आंसर है वो क्या है, चाइना और इंडिया। अब यहाँ पे हम डिस्कस कर लेते हैं कहाँ कहाँ पे हमारे ये लाइन है और क्या है। और तो हमें पता है जो हमारी जो स्टेट है अरुणाचल प्रदेश है ना, अरुणाचल प्रदेश, तो ये जो अरुणाचल प्रदेश वाली स्टेट है ना, वहीं की जो वो वाला जो पार्ट है और जो चाइना वाला पार्ट है उसके बीच में से एक लाइन हमने इमेजिनरी लाइन उसको ड्रॉ किया हुआ है और उसको हम बोल देते हैं मैकमोहन लाइन। बेसिकली जब इंडिया आज़ाद भी नहीं हुआ था उसी से पहले उससे पहले ये मैकमोहन लाइन ड्रॉ कर दी गई थी। तब क्या हुआ था, तिब्बत जो एज अ कंट्री था उस वक्त, तिब्बत और इंडिया के बीच में एक संगठन बैठा था, मतलब कि एक संधि हुई थी जिसमें हमने क्या किया था, ये एक लाइन ड्रॉ कर ली जिसका नाम था मैकमोहन लाइन, क्योंकि जो लॉर्ड मैकमोहन थे उस टाइम के, उन्होंने इस लाइन को मतलब कि ये बनाने में हेल्प की थी, तो इसलिए उनका नाम डाल, इसके लाइन का डाल दिया मैकमोहन लाइन। तो उसके बाद तिब्बत की जब एनेक्सेशन की गई चाइना ने, चाइना ने एनेक्सेशन की, तो उसके बाद अब चाइना और इंडिया के बीच में ये लाइन हम बोल देते हैं कि जो चाइना और इंडिया के बीच में जो बाउंड्री लाइन है उसको हम क्या बोला जाता है, मैकमोहन लाइन। ऑलराइट, तो ये भी आपको क्लियर हो गया होगा। अब इसी के साथ साथ हम फर्दर और भी लाइन्स का पता कर लेते हैं। एक तो आपको पता है ये तो होगी इंडिया और चाइना के बीच में क्या बोलते हैं, मैकमोहन लाइन। एक हमें लाइन पता है, एक अफगानिस्तान और पाकिस्तान, ओके, अफगानिस्तान और जो पाकिस्तान है ना, इसके बीच में भी एक लाइन होती है जिसको बोलते हैं दुरंद लाइन। क्या बोलते हैं, दुरंद लाइन। ओके, तो दुरंद लाइन इंडिया और पाकि इंडिया और अफगानिस्तान के बीच में भी है और पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच में भी क्या है, दुरंद लाइन है। उसके बाद जो आगे क्वेश्चन है, मैंने पाकिस्तान और इंडिया वाला आगे डिस्कस किया हुआ है। आपको मैं एक और चीज़ बता देता हूँ। एक क्या, एक हमारे पास है थर्टी एट पैरेलल है ना, थर्टी एट पैरेलल करके एक लाइन है। ये कौन कौन सी दो कंट्रीज के बीच में है, जो South Korea, okay, South Korea and North Korea है ना, उन दोनों के बीच में ये वाली लाइन है जिसको बोलते हैं थर्टी एट पैरेलल। और इसी तरह एक हमारी फोर्टी नाइन पैरेलल है, ओके, फोर्टी नाइन पैरेलल, ये जो है ये कौन दो कंट्रीज के बीच में, ये हमारी कंट्रीज हैं, एक तो हमारी यूएसए और दूसरी कौन सी है, कनाडा। ओके, तो ये दो कंट्रीज हैं जिनके बीच में ये कौन सी लाइन है, फोर्टी नाइन पैरेलल। तो इस क्वेश्चन में हमने ये सब डिस्कस किया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, वो eighth question, which state has the longest coast line in India. Okay, सबसे पहले हम डिस्कस कर लेते हैं कोस्ट लाइन होती क्या है। ऑलराइट, तो कोस्ट लाइन वो वाला हिस्सा है जो वाटर के साथ, वो जो वाटर के साथ या समुद्र के साथ हमारी कंट्री का लगता है। ओके, तो ये जो सारा हिस्सा जो कंट्री हमारे इंडिया का पानी के साथ लगता है, जो समुद्र है अरेबियन सी और बे ऑफ बंगाल और इंडियन ओशन के साथ जो लगता है उसको बोलते हैं कोस्टल एरिया, या उसको हमें कोस्ट लाइन भी बोल देते हैं। अब यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा गया है कि सबसे लंबी कोस्ट लाइन कौन सी स्टेट की है, तो ऑप्शन में आपको मैं बता देता हूँ, इसका जो राइट आंसर है ये हमारा गुजरात। तो गुजरात की जो है ये सबसे लंबी कोस्ट लाइन है। और उसके बाद बाकी डिस्कस करें तो सेकंड लॉन्गेस्ट कोस्ट लाइन किसकी है, सेकंड लॉन्गेस्ट है आंध्र प्रदेश की। तो ये दो पॉइंट्स आपको याद होने चाहिए, सबसे लंबी गुजरात की, सेकंड नंबर पे आती है आंध्र प्रदेश की, और उसके बाद फर्दर आप याद कर सकते हो, एक उसका एक्रोनियम भी बनता है वो आप कर सकते हो। ओके, तो यहाँ से हमें पता लग गया कि जो लॉन्गेस्ट कोस्ट लाइन है वो है गुजरात की। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन, यही क्वेश्चन जो मैं पहले डिस्कस कर रहा था, इसमें क्या बताया गया, which border line separates India from Pakistan. तो कौन सी बॉर्डर लाइन है जो क्या करती है, इंडिया को पाकिस्तान से सेपरेट करती है। यहाँ पे आपको दिख भी रहा होगा, इसका नाम क्या है, रेड क्लिफ लाइन। तो ऑप्शन बी जो आ रहा है इसका है रेड क्लिफ लाइन। ये आपकी क्या करती है, इंडिया और पाकिस्तान को सेपरेट करती है। तो ये यहाँ से ट्रेवल करती है, ठीक है, यहाँ से जाती हुई, और ये वाला जो हिस्सा है इसको बोलते हैं हम रेड क्लिफ <coughs> लाइन। तो दुरंड लाइन मैंने पहले डिस्कस कर लिया, मैनकोहन लाइन हमने डिस्कस कर लिया, सेवनटीन पहला लाइन ऐसा अभी इसके ये इंपॉर्टेंट नहीं है। बाकी हम अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, ये है tenth question, Andaman and Nicobar are separated by which of the following. इस क्वेश्चन में पूछा क्या गया है, जो अंडमान और निकोबार के दो आइलैंड ग्रुप्स हैं, ओके, अंडमान आइलैंड अलग है, निकोबार आइलैंड अलग है, इन दोनों को कौन सा चैनल या कौन सा पास है या कौन सा आ, क्या बोलते हैं चैनल ही बोलेंगे हम उसे, वो उसको सेपरेट करता है। तो इसका जो राइट आंसर है, ये हमारा राइट आंसर है ten degree channel. Okay, option A ten degree channel है जो इनको सेपरेट करता है। अब डिस्कस कर लेते हैं टेन डिग्री चैनल है क्या। ऑलराइट, तो यहाँ पे जैसे आपको ये मैप दिख रहा होगा, ओके, ये जो ऊपर वाला ग्रुप है ना, ये ये वाला जो ग्रुप है इसको बोलते हैं अंडमान ग्रुप, और ये जो नीचे वाला ग्रुप है इसको बोलते हैं निकोबार ग्रुप। तो आपको ये दिख रहा होगा इसके सेंटर में से एक लाइन पास हो रही है जिसको हम बोलते हैं टेन डिग्री चैनल। ओके, ये बेसिकली एक लैटिट्यूड ही है जो पास होगा यहाँ से, तो उसी को हमने ऐसे कर लिया, बना लिया कि जो नॉर्थ जो अंडमान ग्रुप है और जो निकोबार ग्रुप है, इन दोनों को कौन सी लाइन सेपरेट कर रही है, वो है टेन डिग्री चैनल। तो ये याद रखना। और यहीं पे एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो साउथ अंडमान है और लिटिल अंडमान है, इन दोनों को कौन सेपरेट करता है, तो ये बीच में आपको दिखा होगा क्या लिखा है, डंकन पैसेज। तो डंकन पैसेज है जो उनको सेपरेट करता है। ऑलराइट, तो ये भी आपको याद रखना। साउथ अंडमान और लिटिल अंडमान, इन दोनों को कौन सेपरेट करता है, डंकन पैसेज। अंडमान और निकोबार, इन दोनों को कौन सेपरेट करता है, इन दोनों ग्रुप आइलैंड को कौन सेपरेट करता है, टेन डिग्री चैनल। तो ये था हमारा आज का सेशन। ओके, ऑल्दो दस ही क्वेश्चन डिस्कस किए हैं, लेकिन दस से ज़्यादा हमारे बीस क्वेश्चन, इससे आई थिंक ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन हमने एक्स्ट्रा डिस्कस कर लिए होंगे इसके साथ साथ। तो अगर आपको ये अच्छा लगा हो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट कीजिएगा, ताकि मुझे मोटिवेशन मिले, मुझे पता लगे कि अगर ये आपको ये सेशन अच्छा लग रहा है तो मैं फर्दर भी इसको कंटिन्यू करूँ। और जो बाकी लेक्चर्स होंगे, अगर आपको लग रहा है कि इस तरीके से पढ़ाना ज़्यादा बेटर बेटर है, तो आप प्लीज़ मुझे ये भी कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा कि ये वाला बेटर है या आपको दूसरा जो बोर्ड में मैं पढ़ाता हूँ उस तरह से बेटर लगता है। और बाकी इसकी जो पीडीएफ होगी ये मैं अपने Telegram ग्रुप coway classes में शेयर कर दूंगा, ये पीडीएफ वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। और बाकी जो होंगी वो भी पीडीएफ आपको मिल जाएगी। इसी के साथ साथ जो बाकी जो मैं अपने पेजेस हैं या बाकी जो फैक्ट्स और फिगर के जो पोस्ट हैं वो मैं अपने Instagram चैनल पे डालता रहता हूँ, आप प्लीज़ वहाँ पे भी चेकआउट करना। और वहाँ पे डेली क्विज होती है, डेली मैंने अपने जो स्टोरी है वहाँ सेक्शन में मैं क्या टोटल रोज़ पाँच के करंट अफेयर, पाँच करंट अफेयर अपना अपलोड करता हूँ, जिसमें आपको वहाँ पे क्विज की तरह अटैम्प्ट कर सकते हो, तो उससे भी आपको हेल्प मिलेगी। तो आपको अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ अपना कमेंट, लाइक और शेयर कीजिएगा। ओके, इसी के साथ अलविदा लेता हूँ। जय हिंद, वंदे मातरम।